नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी लों का केरियर इंडिया एजुकेशन में आज हम आपके लिए लेके आये हुए हैं मद्द प्रदेश पटवारी भरती परिच्छ 2023 में जो प्रस्ण बार बार पूशे जा रहे हैं उसी में से एक महत्पून टॉपिक है 1857 की क्रांती स जुड़े प्रमुक्तत थे जो की मद्द प्रदेश से ज्यादा रिलेटिड है याने मद्द प्रदेश में इसकी शुरुवात कहां से हुई मद्द प्रदेश में कौन कोने से व्यक्ती थे इसके अलावा प्रमुक राजवन्स खास तोर पर मद्द प्रदेश के हैं मद्द मतलब प्रस्ण यहीं पर आसपास घूम रहा है उनी प्रस्णों को अपन लेकर आए हुए हैं चलिए दोस्तों हर बार की तरह लेट ना करते हुए चालू करते हैं समझेदर क्लास को एक एक प्रस्ण आप लोग देखते जाएं और याद करते जाएं क्योंकि समय आपके पास मेरे पास चलिए चालू करते हैं सब से पहले हम देखते हैं कोर चैन सेंग कहां से थे दोस्तों तो यह कहां से थी यादऄ लिया हुए- याद रखें उसके बादल में सहीद हो गई थी तात्य तो पिकांद पूर जहां सी और गवालियर इन छेत्रों याद रखें अब यागे चलगे अपन सब के बारेटेल में पढ़ेंगे यह आप लोगों को याद करना जरूरी है वह बहुत बार नाम सवत नाम अब लोगों भीमन आयक कहां से थे तो मंदिलेश्वर से थे संकर्षा इंपोर्टेंट हैं दो बार बार प्रशन पूछा जाता है तो गड़ा मंदिला से हैं ठीक है इंपोर्टेंट है यह नारायन सिंग रायपूर से थे चुकि उस समय पर इस प्रकार से जैसे मद्ध पृदे सो चाथिस से रानी अबंती भाई यह कहां से थी दोस्तों यह राम गड़ से थी कहां से थी राम गड़ से सहादत खान कहां से थे तो यह महूं इंदौर से थे कहां से थे महूं इंदौर से याद रखें राजा ठाकुर प्रशाद यह कहां से थे रागो गड़ से थे कहां से थे राग रागो गड़ से, नाम क्या है ठाकुर राजा ठाकुर प्रसाद, जलकारी बाई ये लक्ष्वी बाई की अंगर अच्छत थी, लक्ष्वी बाई की अंगर अच्छत थी, तो यान इसका मतलब ये भी 18.15 से जुड़ी नहीं है, ठीक, गिर्धारी बाई ये रामगड़ से थी और ये अवंती बाई की रच्छत थी, अवंती बाई की अंगर अच्छत थी, कौन गिर्धारी बाई किलियर, अवंती बाई कहां की है, रामगड़ की है, उपर अपने देखिए, अवंती बाई की रच्छत गिर्धारी बाई किलियर हो गया, और जलकारी बाई, जो की है, दोनों को आप लोग याद रखें और दोनों का छेतर याद रखें। श्री बहादुर एबम देवी संग् ये मंड़ला से थी। शेख रमजान ये शागर से थे ये इंप्वोर्टेंट है दोस्तों सेख रमजान कहां से थे शागर से थे टांटिया भील खरगॉन से टांटिया भील या टांटिया एसा भी नाम आता है टांटिया भील तो दोनों नामों को आप लोग याद रखें यह होता क्या है नाम परिवर्थित हो जाते हैं दीरे-दीरे समय के चक्र के कारण दीरे-दीरे बोलने में तो कभी टांटिया कभी पर नाम भाई है तो यह खरगौन से थे इंपोर्टेंट है आता है प्रश्मिन पर भारत में विसेश स्थान और विसेश व्यक्ति जो 1857 की क्रांती के समय के जो दस्तावेज हैं सरकारी दस्तावेज की बात कर ली जाए चाहे अगर देखी जाए तो देशी दस्तावेजों की यह जो दस्तावेज है यह इतने अच्छे से प्राप्त नहीं हो पाएं कारण क्या था कि 1857 की जब क्रांती हो रही है तो जो क्रांती कारी है वो योजनाय बनाय करते थे और निश्यत तोर पर उनको कागज में लिखा भी करते थे लेकिन जैसे ही योजना को क्रियानवन करन कोई इसको हिंदू मुसलिम की आपस में अंग्रेजों के बुरुद एक रणनीती कह देता है तो इस तरीके की तमाम बातें लिखकर आती है क्योंकि लिखे दस्तावेज इस समय के पूर रूप से उपलब्द नहीं हो पाए है क्योंकि क्रांती कारी उनको जला दिया करते थ नहीं थे बहुत अच्छी एक तरीके से कब्र बनी हुई है लेकिन जब यह वहाँ थे तो इनका जो स्याने ने तत्र था वो किस ने किया था वक्त खाने चुकि यह काफी ज़्यादा बुजरुप थे दूसरी बात यह खयालों वाले व्यक्ति थे दोस्तों है ना एक तरीक थे तो यह कट्टर नहीं थे दूसरी बात इनके पास उत्ती ज़्यादा सेन शक्ती भी नहीं थी और उपर से बुजरुग भी यह काफी हो चुके थे तो इनके जो सेन नेत्रत है या इनके जो मुख्य सेना पती थे वो थे वक्त कम क्लियर कानपुर से थे नाना साहब कौन कोई प्रबंद नहीं तो इस पैंशन के कारण उनका धिमाग खराब था उनके एक महत्पूर सेनापती तात्या टूपे जिनको आप लोगों को याद होगा कि दो से तीन वार पशना आ गया है इसी पटवारी में इस बात को आप लोग याद रखें और तात्या टूपे को स इसनाम सुन रखा होगा तो लखनों के नवावूं की तरफ से बेगम हज़रत महल 1857 की करांती में है जहांसी से कौन थी दोस्तों जहांसी सी रानी लक्ष्पी भाई आप लोगों को याद होगा इनके पती थे वो समाप्थ हो गयते पती के समाप्त हो जाने के बाद में डल हैं तो उन्हों हैं अंग्रेजोंने इस तरीके की अंपनिती अपना कर उनकी राज्य को ले लिया इसलिए जहांसे गिरानी आई थी इत्व हो जयारी इंपोर्टन्ट पूछा जातारी आ इंप सीधा Hier यागतली जग्दीशपुर से कौन थे दोस्तों कुवर सिंग। एन्हों ने तो अंग्रेज़ों को बहुत ज्यादा नाकू चने चब बाद ये थे बहुत परेशान कर रहा था कुवर सिंग थे ठीक है ये जग्दीश पुर से थे बरेली से कौन थे खान बहाद्दुर खान बरेली से कौन थे ?икомanza-बह FER Today प्रिदेश से भी जुड़ए हुए हैं थोड़ा भूत भारत के भी है पूरे प्रिदेश नहीं यह लेकिन कुछ फेक्ट है जो इस परिच्छा के तहТप में अगर देखा जाए तो आपके लिए बहुत हीजादा इंपोर्टेंट है क्योंकि पूरे फेक्ट को लेके आते तो थारो संतावनी करांती दोस्तों पूरा तीन घंटे का टॉपिक है ना तो यहां पर उन्नून चीज़ों कवर किया गया है जो पटवारी में आ रहा है पटवारी में आप लोगों को बता दू दोस्तों कि बहुत ही उपर उपर के ले को से बेसमाट को समझना मेरी बात को आपने बहुत तयारी किरे math जाता जाता है और जिससने इस समझना मेरी बात को आपने बहुत तैयारी की होगी निश्चित तोर पर नो डाउट क्योंकि बहुत दुनों के बाद वेकेंसी आई थी लोग एकदम लग गए थे पढ़ने के लिए अच्छी तैयारी की होगी आपको विश्वास भी है कि वह आपका पेपर निकल जाएगा और निकल भी जाएग समय नहीं है तो एक एक घंटे आप लोग महित रिजनिंग पर ध्यान दें और याद रहिए जैसी कि आपने महित का कुई क्वेश्चन लगाया मनली जी महित का कुई क्वेश्चन लगाया अगर आपको बन गया तो आगे बढ़ जाएगा वाप से उससे रिलेटेटिड कित अस्तवेक नाम राम चंदर पांडू रंग था 18 अपरेल 1859 को सिवपुरी में अंग्रेजों के द्वारा उन्हें फांसी पर लटका दिया गया जबकि जो बेगम हजरत महल का जन्मत देखा जाए तो 1820 में और मृत्व 1857 नेपाल में हुई थी ये नेपाल चली गई थी दो वारा कहे गए दोस्तों जो सब्द थे आपके रॉंक्टे खड़े कर देंगे यूरूज ने कहा था कि वो अकेले पूरी तरही के से देखा जाए पूरे व्यक्तियों में अकेली मर्द थी पूरे आदमियों में वह अकेली एक ऐसी थी जो मर्द थी महिला होने के बाभू इ निकलसन अंग्री जी अपसर इसमें मारे गए थे सबसे पहले निकलसन इनको पकड़ने के लिए गए थे जितने भी भारती सेनिक थे और उनके वक्त खांके नितरत में तो निकलसन को नोगों ने मार दिये जब निकलसन मारा जाता है तब वो सोचते हैं कि भईया यहां पर किसी अच्छे जटि को भीजना जरूरी है ततब फिर वो हटसन को भीजते हैं और हटसन ने बहादृर Онаफर को गरफतार कर लिया था दोस्तों डिली के लाल के ले से इनको गरफतार शात साथ में इनकी यो लटके recruited हैं उनको भी गरफतार किया और तीनों ज़नों को अ आगे चलते हैं चंद्रवंस भगेलखंड से बंदेलखंड था सुंग बंस इंपोर्टेन्ट है विदीशा और वेसनगर वही पुस्वित्र सुंग बंस वही राजदानी थी राजदानी था जिसको हम त्रिपूरी या तेवर भी कहते थे त्रिपूरी या तेवर जवलपुर आधमिक रूप से है पहले नाम उसका त्रिपूरी या तेवर था मग बन से है बगेल खंड से सम्मंदित था वाकाटक बन सबसे इंपोर्टेंट दोस्तों वाकाटक बन से तो वो वाकाटक बंस वाले ही थे, वाकी सब उनके सामने छोटे-छोटे थे। परिवराजक बंस यह कहाँ पर था तो यह बुंदेल खंड में था। फर्ष्ट ECV की बात है, याने कि BC जैसे ही समापत होती है, तभी महापत पर पांड वंस है ना, चोल, चेर, पांड तीन थे ना, चोल, चेर, और पांड यह तीन थे, तो यह तीनों अगर देखा जाए तो वो दक्षन भारत के हैं, वो अलग हैं, यह पांड वंस अलग थे, ठ प्रभाकरी डुंडी राज, यह असायोग आंदोलन की प्रदेश में प्रमुफ नित्रत तो करता थे, जब असायोग आंदोलन चला, आज सहयोग याने हम आपका सहयोग नहीं करेंगे, तो यह जब आंदोलन चला, गांदी जी के दोरा चलाया गया है, आंदोलन है, जो की करीके से देखा जाए तो जो चौरा-चौरी हत्याकान दुवता उसके बाद में इसको स्थागित कर दिया गया था है ना इसी असा ही हो गांदोलन में प्रभाकर डुंडी राज ने मद्ध प्रदेश में कर देखा जाए सबसे पहले यही नित्रत तो करता थे क्लियर भारती प्रदेश की गतिविदियों की शुरुआत मद्ध प्रदेश में 1904 में इंपोर्टेंट नाम है ने दिल्ली पर कबज़ा करके मुगल सासक साह आलम को मुक्त करवा लिया था महाद जी सिंधिया को यह साह आलम बहुत जादा माना करते थे आजादी के बाद मद्ध भारत के पहले राज-प्रमक के रूप में जीवाजी राव सिंधिया जो प्रमक के रूप में आजादी के बाद जीवाजी राव प्रमकisparm थे नर्सिंग युबराज चैन सिंग अंग्रेजों की विरुद सहीद हुए राजी के पहले सेनानी थे पहले सहीद सेनानी अगर आ जाए तो नर्सिंग युबराज चैन सिंग को आप लोग याद रखें बस 1857 की करांती की समय गौालियर नर्सिंग जीवाजी राव संधिया थे ठीक है कौन थे जीवाजी राव संधिया उजयेन के स्थान पर गौालियर को संधिया बंस की राजद्धानी मध्ध प्रदेश के बढवानी जिले में आने वाले सेंधवा में 1859 के विदरोह का नेत्रत्त भीमा नायक ने किया किस ने किया भीमा नायक सब्सक्राइब हैं सन 1923 में जवलपुर में आरंब चंडा सत्याग्रह का निर्देशन शर्व श्री शर्व श्री देवदास गांधी राम गोपाला चारे तथा डॉक्टर राजेंद प्रसाद ने किया जबकि नागपुर में जंडा सत्याग्रह का नित्रत तो भगवान दीन एवं पूर्ण चं को आरंब किया था ठीक है रीवा राजे के क्रपाल पुर्ग्राम में लाल पद माधाव सिंग बगेल की सहादत 13 अगस्त 1942 को हुई क्या हुआ था जुलूस पर गोली चलाने से इलहाबाद में हुई रीवा के सेर कहे जाने वाले लाल पदम धर सिंग राष्टी जंडा ले को याद रखिए पदम माधाव सिंग बगेल पदम माधाव सिंग बगेल पुरा नाम है लाल पदम धर सिंग लाल पदम धर सिंग चलिए आज की जो अपनी क्लास से दोस्तों इसको हम सब समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगली बार किसी यहन्य टॉपिक के साथ पर जो की प आप करना हो तो टेलीग्राम से जोना बिलकुल भीना